आज मैं आपको excel पर रो और Column Insert करने की एक ऐसी ट्रिक बताऊंगा जिसकी गारंटी है कि आप नहीं जानते हैं। तो मैं हूं Gufran typist और आप देख रहे हैं skill knowledge. वीडियो को पहले ही कर दीजिए लाइक और मैं वीडियो को शुरू करता हूं। देखिए दोस्तों, यहाँ पर हमने excel पर कुछ डेटा तैयार कर रखा है ताकि आपको समझने में कोई दिक्कत ना हो। तो मान लीजिए अभी हम इस डेटा में एक साथ में 4 रो Insert करेंगे। तो देखिए, सबसे पहले इस रो को सिलेक्ट करना है, उसके बाद अपने कीबोर्ड से शिफ्ट को दबा के रखना है और माउस को यहाँ पर इस तरह से रखना है। जब ये सिंबल आ जाए बस उसके बाद नीचे तक आपको जितनी रो चाहिए उतनी रो तक ड्रैग करना है। बस यहाँ पर देखिए हमारी रो Insert हो चुकी है। यहाँ तक इतनी बात आप समझ चुके होंगे। इसी तरह मान लीजिए 2 Column को Insert करना है तो पहले Column को इस तरह सिलेक्ट करना है। सिलेक्शन करने के बाद शिफ्ट को दबा के रखना है। उसके बाद अपने माउस कर्सर को यहाँ पर लाना है, फिर इस तरह से साइड में ड्रैग करना है। जितने Column Insert करना है उतने ही Column तक ड्रैग करना है, जैसा कि आप देख रहे हैं। तो दोस्तों, रो और Column Insert करने की ये ट्रिक पहले से आपको मालूम थी या नहीं, कमेंट करके बताइए। इस तरह के तमाम वीडियो देखने के लिए लाइक, शेयर और सब्सक्राइब किए बगैर ना जाइएगा। तो मिलते हैं अगले वीडियो में। Thank you.